हेलो फ्रेंड कैसे हैं आप सब हैपी मा कशंगरानती उसी के उपलक्ष में मैं आज आपको तिल के लड़ू बनाना बता रही हूं तो चलिए देखते हैं क्या कैसे वान पड़ेगा और कैसे बनाते हैं चलिए श्यू करते हैं चलिए यह मैंने इसके नाप की इसके नाप की तिली हुई है तिली हुई है यह दो नाप बरके मैं कड़ाई कर दूंगी इसको मैं कड़ाई में डालती हुँ शेखने के लिए तैयार कर देती हुँ और यह मैंने गुड़ लिया एक पाव करी थोड़ा सा इसका टुकड़े भी पड़े थे गुड़ के यह पुराने गुड़ के तो यह भी मैं ले लिए तो यह एक पाव से थोड़ा सा जादा है एक पाव ही है समझिए तिसमे में पानी डालूंगी एक से डेवर कटोरी यह एक कटोरी है और आधी कटोरी और में पानी डालूंगी यह मैंने इसके नाप की इसके नाप की तिल्ली हुई है तिल्ली हुई है यह दो कड़ाई कर दूंगी तो कटोरी में ली हुई है एक यह है और यह है चलिए इसको मैं कड़ाई में डालती हूं सेखने के लिए तैयार कर देती हूं कष़ा प्याद़ कर देती हूं और यह मेंने गुड लिया है एकक पाव करी है फ्राने गुड़के तो यह मैंने के लिए है तो यह एक पाव से थोड़ा सा जादा है एक पाव ही समझे है तिसमें में पानी डालूं एक से 1 म.दूरी यह काटोरी है और आधी काटोरी और से पानी डालते हैं दे Mal breath की पाया में परियु मदो दोर परंक धूत चासनी बनाँगे चासनी इतनी बनाना है कि जो हाथ में थोड़ा सा चिप अपने लगे एक ताइप की एक ताइप से थोड़ा सा कम होगी चली मैं आपको दिखाऊंगी और यह थोड़ा सा घील भिल हुआ है लगानी के लिए पानी का भी हमें यूज़ करती हूं पानी थी हा तो मैंसे इंकलेती हुँ गयल जाया गाई, तो इसको हम मुने देते हैं यह हमारे हाथ की चाया पड़ रही है फिर से मैं इसको उबलने दूँगी इस तब मुक्तिली का देखते हैं क्या हाल है तिली हमारी लाल हो रही है और हलकी हलकी खुश्बू भी आने लगी है खोड़ा साव बस दो मिनट और हम इसको सेखेंगे तक हमारी चास्मी भी हो जाएगी चास्मी में टाइम रगता है तक हम इसको जल्दी पे चलाते हैं जैसे हमारे लड़ू क्या हमार्यक उल्दी। नापक बदये करें